नमस्ते इंडिया, मेरा नाम है सोनिया और आप देख रहे हो हमारा चैनल Babies Care Hub. आज के मेरे इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी पांच ऐसे टिप्स जिनको अगर आप फॉलो करते हो तो बेबीज़ में फ्लैट हेड की प्रॉब्लम नहीं आती है। अक्सर बच्चों का हेड फ्लैट हो जाता है, इसका रीज़न होता है कि हम न्यू पेरेंट्स को नहीं पता होता कि स्टार्टिंग में क्या चीज़ें फॉलो करनी चाहिए जिसकी वजह से फ्लैट हेड की समस्या ना हो। तो जो चीज़ें मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर कर रही हूँ, अगर आप फॉलो करते हो तो फ्लैट हेड की समस्या बेबीज़ में नहीं आएगी। बच्चे का जो हेड है वो एक करेक्ट शेप में आएगा और हेड बिल्कुल भी चपटा नहीं होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो please like share and subscribe करना मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला टिप है जो आपको फॉलो करना है कि जो ब्रेस्ट फीडिंग टाइम होता है वो इक्वली होना चाहिए। इक्वली होने का मतलब ये है कि जब आप बेबी को फीड करवा रहे हो, अगर आप लेफ्ट साइड से फीड करवा रहे हो, आधा घंटा आपने लेफ्ट साइड से फीड करवा दिया तो फिर आप बेबी को राइट साइड से फीड करवाओ। अगर ऐसा हो रहा है कि बच्चे ने आधा घंटा फीड किया है और उसके बाद बच्चा सो गया है तो नेक्स्ट टाइम आप बच्चे को जब फीड करवा रहे हो तो राइट साइड से ही फीड करवाओ। इस चीज़ का आप ध्यान रखो कि ये दोनों साइड से टाइम इक्वल होना चाहिए, क्योंकि होता क्या है कि जब आप बच्चे को फीड करवाते हो तो बच्चे का जो ये सिर का हिस्सा होता है इस पर आपकी हाथ का दबाव पड़ता है, तो ये दबाव दोनों साइड इक्वली पड़ना चाहिए। अगर आप हर बार एक ही साइड से फीड करवाओगे तो इस साइड का सिर चपटा हो जाता है, इसीलिए ये प्रॉब्लम आती है। तो ब्रेस्ट फीडिंग टाइम इक्वल रहना चाहिए, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। सेकंड टिप है कि जब आप बच्चे को गोद में ले रहे हो तो बच्चे को अपराइट रखो। आप बच्चे को लेके वॉक कर रहे हो या बच्चा जाग रहा है तो बच्चे को अपराइट रखो ताकि बच्चे का सिर चपटा ना हो। ये भी काफ़ी हेल्प करता है बच्चे का सिर फ्लैट ना होने में। तीसरा टिप है कि आप बच्चे को टम्मी टाइम ज़रूर दो। दिन में तीन से चार बार टम्मी टाइम ज़रूर देना चाहिए। टम्मी टाइम के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, इस पर मैंने एक सेपरेट वीडियो भी बनाया हुआ है, वो भी आप जाके चेक कर सकते हो। बच्चे का फ्लैट हेड होने से बचाता है, टम्मी टाइम बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। बट एक चीज़ का आपको बस ध्यान रखना है कि जब भी आप बच्चे को टम्मी टाइम दे रहे हो तो हमेशा बच्चे के पास ही रहो, बच्चे पे अपनी नज़र बनाए रखो, आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। फोर्थ टिप ये है कि जब आपका बच्चा सो रहा है तो आप ये मेक श्योर करो कि बच्चा हमेशा एक ही साइड सर करके ना सोए। देखिए, इसको मैं आपको एक एग्जांपल देके समझाती हूँ। हम कई बार ऐसा करते हैं कि बच्चे के रूम में कुछ ऐसी चीज़ें लगाते हैं, कुछ प्ले आइटम, कुछ कल कलरफुल आइटम हम लगाते हैं ताकि बच्चा उसको देखे, हंसे, एक्टिविटी करे, खुश हो। और बच्चे की आदत भी होती है कि बच्चा एक साइड हमेशा टकटकी लगा के देखता रहता है। तो जब बच्चा सोता है तो आप बच्चे की ना पोजीशन चेंज करो। ये नहीं है कि बच्चा सो गया है तो आप बच्चे का सिर उठा के कभी राइट साइड घुमा रहे हो, कभी लेफ्ट साइड घुमा रहे हो, इससे बहुत प्रॉब्लम होएगी। बच्चा जाग जाता है, बच्चे की नींद ख़राब होती है और उस टाइम पे नींद बच्चे की ग्रोथ के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है। तो आप ऐसा कर सकते हो जैसे कि आप ये चीज़ नोटिस कर रहे हो कि आपका बच्चा इस चीज़ को टकटकी लगा के देख रहा है, तो आप बच्चे की जो स्लीपिंग पोजीशन है वो चेंज कर दो। अगर आपका बच्चा जिस तरह से ये बेड है और लेफ़्ट साइड में कोई चीज़ है जिसको आपका बच्चा देखता रहता है, टकटके लगा के ज़्यादातर उसी साइड सिर करके सोता है, तो आप ऐसा कर सकते हो कि बेड पे पहले आपने एक दिन बच्चे को इस साइड लेटाया है तो बच्चा अपनी लेफ़्ट साइड देख रहा है, ठीक है। तो जब आप आपका बच्चा नेक्स्ट टाइम सो रहा है तो आप बच्चे को इस साइड लेटा दो, क्योंकि बच्चा देखेगा उसी साइड बट वो राइट साइड आ जाएगा। तो इस तरह से क्या होगा कि बच्चे का जो हेड है वो फ्लैट नहीं होगा, दोनों साइड इक्वली दबाव पड़ेगा और बच्चे का जो सिर का आकार है वो काफ़ी अच्छा होगा। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। फिफ्थ टिप ये है कि जब आपका बच्चा तीन महीने का हो जाता है तो आप बच्चे के लिए राई का पिलो यूज़ करो। राई का पिलो ऐसा यूज़ करो जो ये बीच में से फ्लैट होता है, क्योंकि हमेशा बेबी के लिए फ्लैट पिलो ही यूज़ करना चाहिए। ये जो राई का इस तरह का पिलो होता है, इसका बीच का हिस्सा फ्लैट होता है और साइड में राई होती है। इससे होता क्या है कि जो बच्चे का पीछे वाला हिस्सा होता है सिर का, वो फ्लैट साइड पे रहता है और चारों तरफ सिर के राई का इक्वली दबाव पड़ता है, तो इससे बच्चे का जो हेड है वो एक अच्छी शेप में आता है। बट गर्मियों में एक चीज़ ध्यान रखनी है कि अगर आप तीन महीने का बच्चा है उसके बाद राई का पिलो यूज़ कर रहे हो तो राई के पिलो पे एक कॉटन का दुपट्टा या फिर कॉटन की चादर आप पहले बिछा दो, फिर बच्चे के सर के नीचे रखो, क्योंकि राई बहुत गर्म होती है तो डायरेक्ट एक्सपोजर स्किन को नहीं मिलना चाहिए। अगर आप ये पांचों टिप्स फॉलो करते हो तो बच्चे का हेड है जो वो कभी भी फ्लैट नहीं होगा, बच्चे का हेड एक बहुत अच्छी शेप में आएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much, thank you for watching.